दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम न्यूज मंथन के साथ मैं Urmilesh. एक बाबा और एक बाहुबली इस वक्त सुर्खियों में है। अलग अलग कारणों से बाहुबली सांसद के विशेषण से नवाजे जाने वाले कैसरगंज के भाजपा सांसद ब्रजभूषण सिंह पर देश के स्टार पहलवानों ने कुश्ती के क्षेत्र में ओलंपिक मेडल पाने वाली जो महिलाएँ हैं, महिला खिलाड़ी हैं, उनके साथ यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है, खिलाड़ियों ने लगाया है, और बहुत बड़े-बड़े खिलाड़ी। दूसरी तरफ मध्य प्रदेश के छतरपुर स्थित baba dhirendra shastri पर अंधविश्वास फैलाने और जादू टोना टोटका वगैरह वगैरह, इससे मरीज को ठीक करने की पुरानी कल्चर की वापसी करने का आरोप लगा है। आइए इन दोनों पर बात करें न्यूज मंथन के आज के एपिसोड में। दोस्तों, पहले बाहुबली यानी भाजपा के सांसद और भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष ब्रजभूषण सिंह पर बात करें। दोस्तों, हमारी जानकारी में जैसे ही हरियाणा के और दूसरे और हलकों के जो पहलवान हैं, उसमें महिला हैं, पुरुष हैं, दोनों, जैसे ही उन्होंने Jantar Mantar पर अपना प्रोटेस्ट शुरू किया, दो दिन तक भारतीय जनता पार्टी वाकई पशुपेश में थी कि करें तो करें क्या। एक तरफ ब्रजभूषण सिंह जैसा महाबली, बाहुबली, एक ऐसा नेता जिसके लिए उत्तर प्रदेश के अपने इलाके में कम से कम पॉलिटिकल पार्टीज का कोई खास मतलब नहीं है। वो जिस पार्टी में हो चुनाव जीत जाते हैं। 1999 से चुनाव कभी हारे नहीं वो, जहां तक मुझे याद आ रहा है, और वैसे तो इसके पहले से ही राजनीति में है। तो ये जो बाहुबली ब्रजभूषण सिंह हैं, ये कई चुनाव जिता भी लेते हैं अगल बगल की सीटों पर, जैसे गोंडा, बहराइच, कैसर, कैसरबा, कैसरगंज, कैसरगंज, इसके अलावा बलरामपुर, इन इलाकों में विधानसभा की सीटें भी प्रभावित करते हैं और स्वयं इंटरव्यू में कह भी देते हैं कि हमने एक आदमी को मारा गोली। अब कितनों को मारी मैं नहीं जानता, लेकिन वो जो इंटरव्यू में बोलते हैं वो तो ऑन रिकॉर्ड है। इनके पास बेतहाशा संपत्ति है और इसे कोई छुपा भी नहीं सकता, सब कुछ दिखाई देता है। अनेक कॉलेज जो हैं उसके ये संचालक हैं।
बताया ये जाता है कि मुख्यमंत्री योगी भी इनको लेकर असहज हैं। उसकी एक वजह तो यह है कि दोनों एक ही बिरादरी के हैं, तो उनको यह लगता है कि पॉलिटिकल पार्टी भारतीय जनता पार्टी जो है उनकी, उसमें एक ही समाज के, एक ही समुदाय के दो दबंग नेता, दो बड़े नेता कैसे? लेकिन चूंकि मुख्यमंत्री अब योगी जी हैं और आज उनकी हैसियत राजनीतिक तौर पे बहुत बड़ी हो गई है, ब्रजभूषण सिंह उनसे पीछे छूट गए हैं, इसलिए ब्रजभूषण सिंह उनकी कभी-कभी आलोचना भी खूब करते हैं, लेकिन योगी महाराज बिल्कुल खामोश रहते हैं, उनकी आलोचना पर कुछ बोलते नहीं हैं। तो हमारी जो जानकारी है कि भारतीय जनता पार्टी का जो केंद्रीय नेतृत्व है, चाहे वो सरकार हो चाहे पार्टी का, दोनों बेहद पशोपेश में रहे दो दिन तक कि आखिर करें तो करें क्या। एक तरफ हरियाणा, एक तरफ हरियाणा के राजनीतिक समीकरण और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश के समीकरण, इन दोनों को कैसे बिठाया जाए, कैसे कैसे इसमें मेल किया जाए, क्या ऐसा किया जाए कि दोनों राज्यों में उनको क्षति ना हो, दोनों राज्यों का कोई भी समुदाय उनसे नाराज ना हो, क्योंकि इलेक्शन तो नजदीक आ रहा है केंद्र का, खासकर लोकसभा का। तो इस पशोपेश में रहने के बाद जो हमारी जानकारी है दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार के जो टॉप लीडर हैं, उन्होंने उनके बीच में काफ़ी बहस हुई, काफ़ी चर्चा हुई, काफ़ी विचार विमर्श हुआ और इमेज का सवाल भी किसी ने उठाया, किसी बड़े नेता ने, और कहा कि इससे सरकार की इमेज खराब होगी, क्योंकि मामला महिलाओं के साथ यौन शोषण का है और ये मामला अगर जोर पकड़ लिया खासकर दूसरे इलाकों में तो ये लेने के देने पड़ जाएंगे। इसलिए कुछ फौरन ऐसा किया जाए जिससे कि हम इस बाहुबली नेता जो उन लोगों को काफ़ी पसंद है भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी को आप ये मत समझिए कि सिर्फ मंदिर मस्जिद की राजनीति पसंद है, सिर्फ उनको आ, आ, नफरत की राजनीति और इन चीज़ों की केवल वो चर्चा और उसको करके वो चुनाव में अपना पोलराइजेशन करके वो अपना काम निकालते हैं। उनको ऐसे बड़े ताकतवर किस्म के बाहुबली नेता भी ज़रूरी हैं जो लोकल लेवल पर एक लॉर्ड की तरह, एक फ्यूडल लॉर्ड की तरह हों और जो उनको राजनीति में आगे बढ़ने में मदद करें। तो जो हमारी जानकारी है कि एक एडजस्टमेंट किया गया है और वो एडजस्टमेंट Anurag Thakur को आगे करके, जो खेल मंत्री हैं, युवा युवा मामलों के मंत्री हैं, खेल मंत्री हैं, उनको आगे करके किया गया है कि निगोशिएट वो इस लाइन पर करें और उनको जिस लाइन पर उन्होंने दो दिन लगातार निगोशिएट किया खिलाड़ियों से, वो मेरी जानकारी में वो यही है कि कमेटी जो बन रही है, अब दो कमेटियां घोषित हो गई, दो कमेटियाँ घोषित हो गई, एक ही घटना के लिए दो कमेटियाँ, एक सरकार बना रही है यानी मंत्रालय बना रहा है, और दूसरा जो इंटरनेशनल जो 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 लेवल पर जो ओलंपिक एसोसिएशन हमारा है वो बना रहा है। तो अब सवाल ये है कि ओलंपिक के लिए जो भारतीय समिति है, एक कमेटी सात मेंबरान की, उसमें मेरी कॉम है और इसके अलावा उसमें योगेश्वर दत्त हैं, डोला बनर्जी हैं, अलकनंदा अशोक हैं, सहदेव यादव हैं वगैरह, सात लोग हैं। अब एक कमेटी ये बन गई और दूसरी कमेटी जो है खेल मंत्रालय ने, ने बना दी, और खेल मंत्रालय ने जो बनाई है उसमें टारगेट फिक्स किया है कि चार सप्ताह के अंदर रिपोर्ट दे देगी। दोस्तों, अब तक हम लोगों ने देखा है कि जब भी कोई कमेटी बनती है इस तरह की, और अब तो दो कमेटी है डबल पैरेलल, तो ये मामला ठंडा करने के लिए किया जाता है ताकि वो भी खुश वो भी खुश। तो कहा यह जा रहा है कि ये न किसी की जीत है न किसी की हार है, दोनों खुश। तो ये लड़ाई जो है, जो एक बहुत बड़े इशू को लेकर थी, याद रखिए कि हमारे जो स्टार प्लेयर्स हैं, अगर वो ये आरोप लगा रहे हैं कि एक पदाधिकारी एसोसिएशन का वो यौन शोषण में अगर आरोपी है या आरोप उस पर लगाया जा रहा है, तो ये बहुत बड़ी घटना है दोस्तों। ये देश के लिए, देश के सम्मान पर एक तरह का बहुत बड़ा सवालिया निशान है। पूरे दुनिया में इसकी चर्चा होगी, ये मत भूलिए आप। ओलंपिक के ये सितारे हैं ये खिलाड़ी, और वो ये कह रहे हैं। तो अब देखना है कि चार सप्ताह बाद क्या होता है। लेकिन जो बाहुबली जो सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो काफ़ी कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे हैं। कुछ पत्रकारों ने उनसे मुलाकात भी की, बातचीत भी की, और वो काफ़ी कॉन्फिडेंट थे। ऐसा लगता है कि पॉलिटिकल लीडरशिप से उनको कहीं ना कहीं पैट्रोनेज अभी भी बरकरार है। और चूंकि लोकसभा का चुनाव है, उत्तर प्रदेश बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है, इसलिए हो सकता है कि जो महिला खिलाड़ियों ने आरोप लगाए हैं उन आरोपों को एक तरफ रखा जाए और दूसरी तरफ ब्रजभूषण सिंह को बचाने की जो पार्टी की इच्छा है वो दूसरी तरफ रहे। लेकिन अभी ये कहना बहुत कठिन है, हम हम केवल एनालिसिस कर रहे हैं। क्या होगा चार सप्ताह बाद हम फिर आपसे मिलेंगे। लेकिन आज की तारीख में सिर्फ अगर देखा जाए तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई है, यहां तक कि उनको सस्पेंड भी नहीं किया गया है, जो कि आमतौर पे ऐसे मामलों में होता है। उनको ये सिर्फ कहा गया है कि आप फिलहाल जो कुश्ती महासंघ है जिसके आप अध्यक्ष हैं राष्ट्रीय स्तर पर, उससे फिलहाल दूर रहेंगे। दूर रहना और कोई कार्रवाई करना, सस्पेंड करना, ट्रांसफर करना एक होता है ना, वो कुछ भी ऐसा नहीं हुआ है। तो अब देखना है कि आगे क्या होता है। तो दोस्तों, जैसे हमने आपको बताया कि आज हम बात करेंगे एक, एक बाबा एक बाहुबली। तो बाहुबली पर हमने बात कर ली, हमने शुरुआत राजनीति से की, लेकिन अब आइए बाबा पर।
देखते देखते ये बाबा समूचे उत्तर और मध्य भारत में अनोखी परिघटना के तौर पर अवतरित हुए हैं। इसमें टीवीपुरम की दोस्तों बहुत अहम भूमिका है। पिछले दो दिनों से अगर किसी घटना का, बल्कि दो नहीं तीन चार दिन कह लीजिए, किसी घटना का अगर इन राष्ट्रीय न्यूज चैनलों, कथित राष्ट्रीय न्यूज चैनल कहिए, ये इन्होंने अगर सबसे ज्यादा कवरेज किसी का किया है तो वो ये बाबा हैं। और इसके बाद ब्रजभूषण सिंह का मामला, इनका नाम है baba dhirendra shastri, धीरेन्द्र गर्ग शास्त्री। इन्हें बाबा Bageshwar Dham सरकार भी कहा जाता है। Bageshwar Dham के आगे सरकार लगाया जाता है, ये वहां पर चलता है उनका नाम। टीवीपुरम से पहले जो हमारी जानकारी है दोस्तों, एक क्षेत्रीय धार्मिक चैनल पिछले तीन चार साल से बाबा के कार्यक्रमों का नियमित प्रसारण कर रहा था और चटक रंगों की पोशाक, चटक रंगों की खूब भड़कीली और पेशवाई किस्म की एक खास पगड़ी या टोपी लगाने वाले बाबा कुछ दिनों पहले नागपुर में थे। वहां बाबा की दिव्य शक्तियों को अखिल भारतीय अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के जो पदाधिकारी हैं, प्रोफेसर भी हैं, श्याम मानव, बहुत चर्चित व्यक्ति हैं, बहुत ही आ, उनकी प्रसिद्धि है अच्छे काम के लिए, उन्होंने खुलेआम चुनौती दी और वहां से बाबा जो हैं वो अचानक चले गए। उन्हें किसी कार्यक्रम में फेस करने से उन्होंने परहेज किया। अब वो रायपुर में रामकथा के नाम पर ऐसा ही एक कार्यक्रम कर रहे हैं। सत्रह जनवरी से वो लगातार कर रहे हैं। रायपुर यानी छत्तीसगढ़ की राजधानी। दोस्तों ध्यान रहे, छत्तीसगढ़ में इसी साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और 26 साल के बाबा जो हैं वो रायपुर आ गए हैं। मध्य प्रदेश के बहुत पिछड़े छतरपुर इलाके के गड़ा गांव के रहने वाले हैं और वहां की एक ऐसी गर्ग फैमिली से आते हैं जहां उनके पूर्वज, यानी मुझे लगता है कि उनके पिता के पिता दादाजी, वो भी किसी धार्मिक अखाड़े से जुड़े हुए थे और छतरपुर इलाके में ही दरबार लगाते थे। पिछड़े इलाकों में भारत के अभी भी ये स्थिति है। बाबा को विश्व हिंदू परिषद ने समर्थन दे रखा है। बाबा को रामदेव ने, स्वामी रामदेव ने, इन्होंने भी इनको सनातन धर्म का प्रचारक कहकर अपना समर्थन दे रखा है। बाबा के साथ महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, बड़े भारतीय जनता पार्टी के नेता, बीजेपी के बहुत टॉप लीडर, मंत्री भी केंद्र में नितिन गडकरी साहब और मनोज तिवारी जैसे बड़े भाजपा नेताओं के सानिध्य के चित्र भी टीवीपुरम पर दिखे हैं। बताते हैं कि फडणवीस उनसे आशीर्वाद भी ले चुके हैं। बाबा राम कथा बांचते हैं, लेकिन राम की कथा जितना बांचते हैं उतना ही वो अपना चमत्कार दिखाते हैं, विचित्र किस्म के करतब करते हैं, राजनीतिक बयानबाजी भी करने से परहेज नहीं करते।
खासकर विपक्ष पर व्यंग करना और तरह तरह की, कहते हैं कि बुलडोजर बुलडोजर, मैं तो पैसा उतना नहीं है वरना मैं बुलडोजर खरीद लूं और बुलडोजर चलवाऊं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं। कभी कुछ कहते हैं। अभी उन्होंने कहा कि लहसुन और प्याज लोगों को इसलिए नहीं खाना चाहिए क्योंकि लहसुन और प्याज ये दोनों राक्षस के मल से पैदा हुए हैं। बताइए, बाबा और उनके समर्थक लेकिन श्याम मानव के सवालों का जवाब नहीं दे पा रहे हैं। श्याम मानव ने चुनौती दे दी कि भाई आपकी दिव्य शक्ति की परीक्षा लेने के लिए हम तैयार हैं, हम लोग आपसे सवाल पूछेंगे, जवाब आप दे दें, जैसा कि आप बहुत सारे लोगों के सवालों का जवाब दे रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, हम आपको तीस एक लाख रुपया इनाम दे देंगे। हम जीवन भर जो अब तक कर रहे हैं अंधश्रद्धा विरोध और अंधविश्वास विरोध, वो काम छोड़ देंगे, हम भी अंधविश्वासी बन जाएंगे आपके शिष्यों की तरह। लेकिन आप जो करतब दिखा रहे हैं वो करतब हम पर दिखाइए, हमारे दस एक लोग रहेंगे उन पर दिखाइए। लेकिन बाबा ने ये चुनौती स्वीकार करने के बजाय वो पहले ही वहां से चले गए। उनको जितने दिन रहना था नागपुर में, उसके दो दिन पहले ही अपना तंबू उखाड़ लिया। और बाद में जब पूछा गया तो बाबा ने दलील दूसरी देनी शुरू कर दी कि नहीं ये कारण था वो कारण था। बहरहाल अब वो कह रहे हैं कि श्याम मानव या अंधश्रद्धा उन्मूलन जो कमेटी है, अंधश्रद्धा अंधश्रद्धा विरोधी जो अभियान चलाने वाली कमेटी है महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में हम सब जानते हैं कि ये जो आंदोलन है काफ़ी कई शहरों में काफ़ी स्ट्रांग रहा है। नरेंद्र दाभोलकर साहब आपको याद होगा, वो तो इसके बड़े नेता थे पुणे में, जिनकी नृशंस हत्या एक खास किस्म के लोगों ने कर दी और जिनका संबंध जो है वो कुछ ऐसी हिंदुत्ववादी शक्तियों से था जो पुणे के इलाके में जिनके अपने ऑर्गेनाइजेशन हैं और उन पर कार्रवाई भी हो रही है उन पर, लेकिन अब कार्रवाई का भविष्य आगे क्या होगा कोई नहीं जानता। तो दोस्तों आ, हम ये बता रहे हैं कि ये जो बाबा है ये ये तरह तरह के लोगों को आमंत्रित करके उनसे सवाल करते हैं और बताते हैं कि ये भविष्य और भूतकाल अतीत सब कुछ जानते हैं, वर्तमान जानते हैं। किसी को अचानक कहते हैं कि इसको हम ठीक कर दिए, कोई ये बीमारी है तो उससे ठीक कर दिए। अभी एक या दो दिन पहले हमें पता चला और हमने वो क्लिप भी देखी है टेलीविजन की, एक बहुत प्रमुख हिंदी चैनल जिसका जिस ग्रुप का अंग्रेजी अखबार ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में बहुत रेडिकल, बहुत लिबरल किस्म के न्यूज़ कवरेज के लिए चर्चित है, वो उस हिंदी चैनल के रिपोर्टर को वहाँ पर जहाँ पर रायपुर में इनका कार्यक्रम हो रहा है, वहाँ विचित्र स्थिति में पाया गया। वो पहले तो बिल्कुल उनके शिष्य की तरह बिल्कुल सरेंडर कर रहा था, फिर उसी पत्रकार के खिलाफ वो तरह तरह की टिप्पणियां भी किए जा रहे थे। फिर वो पत्रकार कह रहा है कि आप तो सब कुछ जानते हैं बाबा। तो ऐसा कवरेज टेलीविज़न पर किसी रिपोर्टर के जरिए, और वो भी दिल्ली से भेजे गए रिपोर्टर के जरिए अगर कहीं आ, हो रहा है तो ये भारत ही हो सकता है, जहां एक बाबा के खिलाफ जिसके जिस पर आ, आ, जो कमेटी है अंधश्रद्धा उन्मूलन विरोधी कमेटी, उन्मूलन कमेटी, वो कह रही है कि ये देश के कानून के खिलाफ काम कर रहे हैं बाबा, अंधविश्वास फैला रहे हैं, ये जादू और टोना और टोटका इस तरह की चीज़ों में संलिप्त हैं। लेकिन मीडिया मीडिया का एक बड़ा हिस्सा खुलेआम सपोर्ट कर रहा है बाबा को, बल्कि सरेंडर किए जा रहा है। बाबा उन्हीं को वो एक्यूज किए जा रहे हैं कि आप मेरे खिलाफ ऐसी बात मत करो, ऐसी ऐसे एडजेक्टिव ना दो, आपको हम ये श्राप दे देंगे, आपको हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसी ऐसी बातें भी बाबा करते हैं। अब मैंने आपको बताया लहसुन प्याज के बारे में उन्होंने क्या कहा। अब यह बात कितनी अनसाइंटिफिक है, मेडिसिन के जो एक्सपर्ट हैं, मेडिकल साइंस जो है वह भी इसकी तस्दीक नहीं करता। बॉटनी के एक से एक बड़े एक्सपर्ट हैं इस देश में, कोई नहीं करता, लेकिन ये व्यक्ति किए जा रहा है और लोग देख रहे हैं तमाशा। बड़े बड़े नेता उनके यहाँ जा रहे हैं और एक खास राजनीतिक धारा के लोग खुलेआम सपोर्ट कर रहे हैं। दोस्तों, लंबे समय तक भारत में अंधविश्वास का साम्राज्य रहा है, हमें नहीं भूलना चाहिए। इसीलिए हमें जादू टोना सांप सपेरों का देश एक समय कहा जाता था। लेकिन आज़ादी के कुछ पहले से और आज़ादी के बाद से हमने अपने यहाँ पहले के मुकाबले ज्ञान की रोशनी जरूर फैलाई है। अंधविश्वास में कुछ कमी आई है, पर वो खत्म नहीं हुआ है। दुखद है कि इधर कुछ समय से उसमें तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। हमारे यहाँ कानून हैं पर वे बेअसर हैं, क्योंकि सरकारें पहल नहीं करती। आइए देखें दोस्तों, ये कानून है क्या। अब आपको मैं बता दूं कि देश में अंधविश्वास आदि पर कानून जो है उसमें एक तो कानून है जो आ, बहुत ही वो है मशहूर है, और वो है ड्रग एंड मैजिक रेमेडीज कानून 1954, जो इसके लिए है कि भाई अंधविश्वास की गतिविधियों को निपटा कैसे जाए। लेकिन इसका दायरा बहुत सीमित है। ये सिर्फ अंधविश्वास की गतिविधियों से निपटने के लिए है, एक्शन लेने के लिए नहीं है। तो ये गैर जमानती धारा इसमें है, ये इसमें जमानत सॉरी ये जमानती धारा इसमें है, गैर जमानती धारा इसमें नहीं है, पहली बात।
और ये राष्ट्रीय स्तर पर कानून है, लेकिन इसका कोई खास पालन नहीं होता है। दूसरा जो है हमारे संविधान में है दोस्तों, संविधान का जो अनुच्छेद इक्यावन है, इक्यावन ए एच, इसमें देश में साइंटिफिक टेम्पर, वैज्ञानिक मिजाज स्थापित करने की बात है, लेकिन उसका हम कितना पालन कर रहे हैं ये आपसे हमसे छुपा नहीं है। लेकिन कुछ राज्यों ने अपेक्षाकृत बेहतर कानून पास किए हैं और कभी-कभी कार्रवाई भी होती है। उसमें एक है बिहार का डायन प्रथा निवारण कानून 1999, और ये जादू टोना, अंधविश्वास और अमानवीय अनुष्ठानों को रोकने वाला भारत का पहला प्रांतीय कानून था। दूसरा है झारखंड में 2001 में ऐसा ही एक कानून आया था। और तीसरा है महाराष्ट्र में 2003 में नरेंद्र दाभोलकर ने कानून का प्रारूप बनाया था सरकार के लिए, उस समय सीएम थे सुशील कुमार शिंदे कांग्रेस पार्टी के। ऐसा कानून वो चाहते थे जैसा दाभोलकर साहब, उन्होंने एक प्रारूप केंद्र राज्य को दिया, लेकिन उसी प्रारूप को बाद के दिनों में, क्योंकि वो लंबित रहा, वो काम आगे नहीं बढ़ पाया, उसी प्रारूप को श्याम मानव ने, जो आज धीरेन्द्र शास्त्री को चैलेंज कर रहे हैं, उन्होंने सुधारा 2005 में और उसी वर्ष विधानसभा में इसको पेश किया गया, लेकिन कानून बना 2013 में। तो कहा जा सकता है कि मध्य प्रदेश की सरकार में जो कानून बना वो इन समाज सुधारकों के कारण बना। दाभोलकर साहब की हत्या हो चुकी है इसका, और, और, और श्याम मानव नागपुर में लगातार लड़ रहे हैं। इस कानून का नाम है Maharashtra prevention and eradication of human sacrifices and other inhuman evil and Aghori practices and black magic act 2013। काफी लंबा नाम है। ये सबसे बेहतर कानून माना जाता है इस समय देश में और नॉन बेलेबल है, नॉन बेलेबल अरेस्ट का प्रावधान है। नरेंद्र दाभोलकर की जो हत्या हुई अगस्त 2013 में, हम सब जानते हैं, उसके बाद कई और लोगों पर भी अटैक करने की कोशिश की गई है। कर्नाटक में 2017 में एक कानून बना, लेकिन हमारा मानना है कि देश भर के लिए एक ऐसे केंद्रीय कानून की जरूरत है और कानून के साथ सरकारों के अंदर अंधविश्वास और अज्ञान फैलाने वाले तत्वों पर तत्काल अंकुश लगाने की प्रतिबद्धता भी होनी चाहिए। इसके लिए धर्म और ईश्वर से अंधविश्वास को डीलिंक करना होगा। यानी आप धार्मिक हैं, आप ईश्वरवादी हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अंधविश्वासी भी होना चाहिए। ये बात बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, सरकारों को ये कम से कम समझना होगा। तो आज दोस्तों बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।